नमस्ते दोस्तों, Grow education guruji में आपका स्वागत है। आज का जो टॉपिक है उसमें से हर एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, और चाहे तो राजस्थान की एग्जाम हो या इंडिया लेवल की, upsc हो या आरपीएससी, या फिर रेलवे हो या बैंक की, या पटवारी या रिट, कोई भी एग्जाम हो उसके अंदर एक से लेकर चार तक ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्योंकि यह टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और आज इसी के ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो बात करें, वह टॉपिक है ओलंपिक। ओलंपिक खेलों के आयोजन की बात करें तो सबसे पहले यूनान के अंदर शुरू किए गए थे और वह जगह थी ओलंपिया, और सन रही है सात सौ छिहत्तर ईसा पूर्व। और जो ये गेम आयोजित किए जाते थे ये वहाँ के जो देवता थे उनको समर्पित गेम, जिनका नाम ज्यूस है। अब बात करते हैं कि किसने ये बंद करवा दिए, तो उन राजा का नाम था थियोडस और उन्होंने इसको बंद करवा दिए। आधुनिक ओलंपिक की बात करें तो इनका प्रारंभ अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुआ था और वह जो जिनके प्रयासों से यह दोबारा प्रारंभ हुए थे उनका नाम बैरोन पियर डी कॉर्बटी है और वह एथेंस के अंदर, यूनान के शहर एथेंस के अंदर प्रारंभ किए गए थे। अब बात करते हैं इनका आयोजन। आयोजन की बात करें तो यह हर चार वर्ष के बाद होते हैं। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की बात करें तो इसकी स्थापना अठारह सौ चौरानवे के अंदर हुई थी। अब ओलंपिक के मुख्यालय की बात करें तो लोसेन एक वर्ष स्विट्जरलैंड के अंदर एक जगह है, वहाँ पर ये खेल आयोजित किए गए थे। अब भारतीय ओलंपिक परिषद की स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ चौबीस के अंदर की गई थी और जो अध्यक्ष बनाए ओलंप भारतीय ओलंपिक परिषद के जो अध्यक्ष थे वो जे जे टाटा थे। ओलंपिक ध्वज की बात करें तो सर्वप्रथम उन्नीस सौ बीस के अंदर एंटवर्प ओलंपिक के अंदर फहराए गए थे। अब बात करते हैं झंडे की, तो झंडे की बात करें तो उनके अंदर जो पांच चक्र आपको एक दूसरे से मिले हुए दिखाई देते हैं तो उनका एक मतलब भी होता है। उस पर बात करें तो नीला जो चक्र है वह यूरोप को दर्शाता है, पीले चक्र की बात करें तो एशिया को दर्शाता है, काले चित्र की बात करें तो वह अफ्रीका को दर्शाता है, हरे चित्र की बात करें तो वह ऑस्ट्रेलिया को, और लाल रंग है वह उत्तरी और दक्षिणी अमेरिका को दर्शाता है। पदक की बात करें तो पदक की जो मोटाई होती है वह तीन एम एम की होती है और जो उसका वर्थ होता है वो साठ एम एम का होता है। अब बात करते हैं मेडल की। मेडल के अंदर जैसे गोल्ड मेडल है उसके अंदर छः ग्राम सोना और बानवे पॉइंट नौ बानवे पॉइंट छः चांदी होती है। चांदी या फिर कहते हैं रजत, रजत के अंदर प्योर चांदी का होता है। अब बात करते हैं कांस्य की, कांस्य पदक उसके अंदर कॉपर यानी कि तांबे का बना हुआ होता है। अब बात करते हैं कि पहले नंबर पर कौन सा देश जैसे ही कोई भी अगर ओलंपिक शुरू होता है तो उसमें पहले नंबर पे जो टीम होती है वह हमेशा यूनान की ही होगी। और सबसे पीछे की बात करें तो वह है जिस देश में आयोजित हो रहे हैं, यानी मेज़बान देश की। बाकी देश अल्फ़ाबेट के हिसाब से आते रहते हैं। अब बात करते हैं कि सर्वाधिक पदक किस देश ने जीते हैं अब तक, तो वह देश है रूस, जिसने पचपन पदक जीते हैं अभी तक, और वो सन रही है उन्नीस सौ अट्ठासी सियोल जो ओलंपिक थे उनके अंदर। अब बात करते हैं भारतीय खिलाड़ी, प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन था, तो वह एंग्लो इंडियन खिलाड़ी था और 1900 के अंदर जो ओलंपिक हो रहे थे उनके अंदर भाग लिया था, जिनका नाम पियार्ड था, और उन्होंने दो पदक जीते थे एथलेटिक्स के अंदर। अब बात करते हैं हम वर्तमान की, तो वर्तमान की बात करें तो भारत के अंदर जो पदक की बात करें तो कुल सात पदक भारत ने जीते हैं, जिनमें से एक गोल्ड मेडल, दो रजत और बाकी कांस्य पदक हैं। जो सबसे भारत का पहला पदक था वह मीराबाई चानू ने जीता और वह रजत पदक था, और वह कैटेगरी उनचास किलो के अंदर वेट लिफ्टिंग के अंदर उन्होंने अपना रजत पदक जीता था। और उनकी कुल भार की बात करें जी तो उन्होंने 202 किलो भार उठाया था। वहीं दूसरे सिल्वर मेडल की बात करें तो वह जो था वह रवि कुमार दहिया ने, रवि कुमार दहिया ने कुश्ती के अंदर जीता। अब बात करते हैं बजरंग पूनिया, जिन्होंने कांस्य पदक यानी कांस्य पदक यानी ब्रॉन्ज मेडल जीता, वह कुश्ती के अंदर पैंसठ किलो के अंदर बजरंग पूनिया ने जीता। वहीं हमारी स्टार पीवी सिंधु जिन्होंने बैडमिंटन के अंदर कांस्य पदक जीता। वहीं लवलीना ने बॉक्सिंग के अंदर कांस्य पदक जीता। और लास्ट में बचती है भारतीय पुरुष हॉकी टीम, जिन्होंने बड़ा ही शानदार प्रदर्शन करते हुए इकतालीस साल का सूखा खत्म करते हुए अपना ब्रॉन्ज मेडल जीता। अब बात करते हैं 2012 के अंदर भारत ने कुल छः पदक ही जीते, जिसमें दो रजत और चार कांस्य थे। अब एक सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसकी बात करें तो वह क्वेश्चन है कि हमारी एक गोल्फर थी जिन्होंने चौथा स्थान प्राप्त किया है, उनका नाम अदिति अशोक है। उनका क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट बनता है क्योंकि यह क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा, पहली जो कि गोल्फर हैं यहाँ तक पहुँचने वाली। और जो कि सबसे बलास्ट के अंदर हम बात करने वाले हैं वह Neeraj Chopra, हमारे स्टार, जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता है और वो भी एथलेटिक्स के अंदर। वो पहले भारतीय बन गए हैं एथलेटिक्स जिन्होंने अपने इंडिविजुअल गेम के अंदर गोल्ड मेडल जीता है, और वो भी jevalin throw के अंदर। और उन्होंने थ्रो की बात करते हैं तो उनका सतासी पॉइंट समथिंग कुछ रहा है।
अब बात करते हैं एक बहुत ही बड़े जो कि घोषणा हुई है उसकी बात करते हैं, जो कि भारत का सबसे बड़ा खेल पुरस्कार था, राजीव गांधी खेल पुरस्कार, जो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू किया गया था। वह अब नरेंद्र मोदी ने उनकी घोषणा करते हुए जो हॉकी के जादूगर कहे जाते हैं उनके नाम से इसको रख दिया है और उनका नाम मेजर ध्यानचंद है। और उनकी जन्म की बात करें तो 29 अगस्त 1905 के अंदर इलाहाबाद में हुआ था और उन्होंने भारत को तीन बार स्वर्ण पदक दिलाया है। तो अब उन जो हमारा सबसे बड़ा खेल जो रत्न पुरस्कार है उसका नाम मेजर ध्यानचंद रख दिया गया है। तो यह क्वेश्चन भी बहुत इम्पोर्टेंट बन गया है भाई, क्योंकि ये पूछा जाएगा एग्जाम में कि जो राजीव गांधी खेल पुरस्कार था उसका नया नाम क्या रखा है, तो मेजर ध्यानचंद। जय हिंद दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और यह जानकारी अपने जितने भी दोस्त हैं उन तक पहुंचाएं ताकि इसको सभी को इस वीडियो का फ़ायदा मिल सके, क्योंकि इनमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपको पूछे जाने वाले हैं एग्जाम में। जय हिंद दोस्तों।